सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और दबाईए बेल आइकन को लेटेस्क रिकेट न्यूस और अपडेट्स सबसे पहले पाने के लिए नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का एक और नए और इंटरस्टिंग वीडियो में दोस्तो हमारे मन में जो है अभी भी बहुत सारा डाउट है कन्फ्यूजन है कि जो डैविड वार्नर है वो IPL के आक्षन में जाएंगे या फिर हैदराबाद की टीम से ही खेलने वाले है दोस्तो आप जो है आज इस वीडियो को शुरू से लेके लास अलग पूरा देखिए दोस्तो मैं जो है आपको प्रूफ के साथ बताऊंगा और दिखाऊंगा कि जो डैविड वार्नर है वो दोस्तो 2019 का IPL हैदराबाद की टीम से ही खेलने वाले है और ये जो बात है दोस्तो यहां पर हम सभी उपन कर लेते है उसके बाद में दोस्तो जो है आपको थ्री डॉट डिखाई दे रहा है उसके ओपर क्लिक करने के बाद हम जाते है उनके स्कौर्ड के ऊपर दोस्तो जैसे हम सभी स्कौर्ड के ऊपर क्लिक करते है सबसे पहले जो नाम हम सभी को तो दोस्तो आप सभी को लगता रहेगा इसके अंदर डैविड वर्नर का नाम है तो इसके अंदर एलेक्स हेल्स का नाम नहीं होगा दोस्तो हम सबी है इसको आगे चेक कर लेते है तो दोस्तो उसके बाद में नाम आता है वो है सिखर धवन का उसके बाद नाम आता है मनीस पांडे उसके बाद देखते है आता है केन विलियमशन उसके बाद में आता है रिक्की बुई और दोस्तो उसके बाद में आता है सचीन बेबी फिर दोस्तो आता है तनमय अगरवाल और दोस्तो उसके बाद में देखते है तो आता है वो है एलेक्स हेल्स तो दोस्तो आप सभी को दिखाई दे दरा है यहाँ पे जो है डैविड वर्नर का नाम भी है और जो एलेक्स हेल्स है उसका भी नाम हम सभी को साफ साफ दोस्तों अब बात कर लेते हैं IPL T20 के ओफिशियल वेबसाइड पे जो डैविड वार्नर है उसका नाम क्यू नहीं दिखाई दे पड़ रहा है है हैदराबाद के स्कॉर्ड में तो उस स्कॉर्ड के अंदर जो है सिर्फ उन ही खिलाडियों का नाम है जो कि हैदराबाद की स् स्कॉर्ड में नहीं दिखाई दे पड़ रहा है लेकिन अगर हम हैदराबाद के ओफिशियल वेबसाइड पे देखते है तो उसके अंदर जो है डैविड वार्नर और एलेक्स हेल्स यह दोनों खिलाडी है उनका नाम हम सभी को साफ साफ दिखाई दे पड़ रहा है दोस्त आप सभी जो है गूगल पर जाके देख सकते है उसके अंदर हैदराबाद की जो एफिशिल वेबसाइड है उसके अंदर आप सभी को साफ साफ दिखाई दे पड़ रहा है फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिये शेयर कीजिये अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी सब्सक्राइब भी कर लीजिए, तब तक के लिए हसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, और क्रिकेट खेलते रहिए,